आज के व्याख्यान भगवती चरण वर्मा की कहानी कला में आप सबका हृदय की अतल गहराइयों से स्वागत, वंदन, अभिनंदन। आज के इस व्याख्यान में हम भगवती चरण वर्मा की कहानियों के विकास के बारे में, उन्होंने अपनी कहानियों का अंत किस तरह से विभिन्नता के साथ किया है, इसके विषय में गहराई से समझने का प्रयास करेंगे। भगवती चरण वर्मा का साहित्यिक जीवन एक कवि के रूप में प्रारंभ हुआ था। बहुत कम लोग उन्हें कवि के रूप में जानते हैं। पंडित विश्वनाथ शर्मा कौशिक ने भगवती चरण वर्मा के अंदर छिपे कहानीकार के गुणों को पहचाना और उन्हें प्रेरित किया कि वे कहानियों का सृजन करना प्रारंभ कर दें। किंतु भगवती चरण वर्मा की प्रारंभिक कहानियां आज अनुपलब्ध हैं। उनकी समस्त कहानियां जिन्हें उन्होंने मेरी कहानियां शीर्षक से संकलित किया है, अब उपलब्ध जरूर हैं। वर्मा जी कहानी को शब्दों के अंदर बंधी हुई ऐसी काल्पनिक रचना स्वीकार करते थे जिसका मूल बिंदु एक छोटी से छोटी घटना भी हो सकता है, किंतु उसके अंतर्गत भावात्मक संवेदनाओं का होना अनिवार्य मानते थे। उन्होंने अपनी कहानियों को कालांतर में साहित्य की विभिन्न विधाओं के अंतर्गत उन्हें रूपांतरित भी किया। जैसे उनकी कहानी वह फिर नहीं आई बाद में उपन्यास का रूप ले लेती है। इसी तरह से पैसा तुम्हें खा गया कहानी को बाद में उन्होंने नाटक का रूप दिया। उनकी कहानियों के अगर हम विषय देखें तो विषय की दृष्टि से भी उन्होंने अपनी कहानियों में विभिन्नता लेकर आए। जैसे पूंजीपतियों के अर्थ बल को लेकर, आर्थिक समाज में जो विपन्नता दिखाई देती है, उसके कारण समाज के विभिन्न स्तरों पर जीवन जीते हुए लोगों की विवशताओं को उन्होंने खिलावन का नर्क, बेकारी का अभिशाप कहानियों में चित्रित किया है। उन्होंने प्रेम से जुड़ी कहानियां भी लिखी, जैसे इंस्टॉलमेंट, विवशता, उत्तरदायित्व। इन कहानियों में उन्होंने न केवल प्रेम भावना को अभिव्यक्त किया, उन्होंने ये भी बताया कि कई बार व्यक्ति प्रेम के कारण किन समस्याओं को अपने जीवन में अनुभव करता है, उसकी क्या समस्याएं हो सकती हैं और प्रेम में भी जब अर्थ सामने आ जाता है, जब अर्थ से जुड़ी समस्याएं सामने आ जाती हैं, तो प्रेम किस तरह से विलुप्त हो जाता है और व्यक्ति स्वार्थपूर्ण आचरण करने लगता है। उन्होंने काम भावना को लेकर भी अपनी कुछ रचनाओं का सृजन किया, जिसमें प्रेजेंस, दो रातें, बाहर भीतर कहानियों को हम उदाहरण स्वरूप ले सकते हैं। भगवती चरण वर्मा नैतिकता पर बल देते हैं। उनका मानना था कि जीवन में हमारे साथ कुछ मूल्य चलते हैं जिनके साथ हमें अपने जीवन को गति देनी होती है। नैतिक मूल्यों को विषय बनाकर लिखी गई उनकी रचनाओं में दो रातें, परिचयहीन यात्री, दो पहलू, एक विचित्र चक्कर कहानियों को उदाहरण स्वरूप हम ले सकते हैं। भगवती चरण वर्मा ने केवल नैतिकता, काम, प्रेम, अर्थ वैभिन्य को ही अपना विषय नहीं बनाया। उनकी कहानियों में हमें हास्य विनोद की सृष्टि भी दिखाई देती है। यथा मुगलों ने सल्तनत बख्श दी, तिजारत का नया तरीका, लाला तिकड़मी लाल। इन कहानियों में आप देखें मुगलों ने सल्तनत बख्श दी कहानी में किस प्रकार से ऐतिहासिक यथार्थ का चित्रण उन्होंने हास्य विनोद शैली में किया है कि व्यक्ति के अंदर, पाठक के अंदर इस कहानी को पढ़ने की जिज्ञासा आद्यंत दिखाई देती है।
भगवती चरण वर्मा कहानी के विकास के लिए कुछ चीजें बहुत आवश्यक मानते थे। उनका मानना था कि कहानीकार को कहानी का विकास करने के लिए किसी जद्दोजहद का सहारा नहीं लेना चाहिए। कहानी वही सार्थक, वही पाठकों को जिज्ञासा देने वाली, उनका मनोरंजन करने वाली या अपना उद्देश्य स्थापित करने वाली हो सकती है जो अपने समय के साथ-साथ विकसित हो, जहां वो कहानी घटनाओं के घात प्रतिघात से, पात्रों के क्रिया प्रतिक्रिया से विकसित हो, जहां कहानीकार को स्वयं उपस्थित होकर उसका विकास करने की आवश्यकता ना हो, वही कहानी सार्थक होती है। अपनी कहानियों के विकास के लिए भगवती चरण वर्मा ने विभिन्न प्रकारों का अवलंब लिया है। कहीं-कहीं कहानीकार स्वयं सूत्रधार के रूप में पूरी कहानी में उपस्थित रहा है। यथा उन्होंने अपनी पूरी की पूरी कहानी को स्वयं पात्र बनकर सुनाया है। लाला तिकड़मी लाल कहानी चार खंडों में अभिव्यक्त है और इसमें उन्होंने लाला विक्रमी लाल द्वारा आयोजित कवि सम्मेलनों में किस प्रकार से धोखाधड़ी की जाती है, किस प्रकार से पुरस्कारों को लेने के लिए छीना झपटी होती है, किस तरह से उसके अंदर स्वार्थ छिपा होता है, इसको बहुत सुंदर तरीके से उद्घाटित किया जाता गया है। हर व्यक्ति पुरस्कार पाना चाहता है, किंतु उस पुरस्कार प्राप्त करने के लिए किस प्रकार से वह दूसरे व्यक्ति को पीछे घसीटने की कोशिश करता है, प्रतिद्वंदिता किस तरह से दिखाई देती है और अंत में किस तरह से तिकड़मी लाल उन सारी की सारी चालों को उद्घाटित करते हैं, ये देखने और समझने के लिए लाला तिकड़मी लाल कहानी को पढ़ना बहुत रोचक साबित होता है। भगवती चरण वर्मा कथा विकास में स्वाभाविकता और नाटकीयता लाने के लिए कई बार वाचक और कथक की भूमिकाओं में अदला बदली कर देते हैं।
कहने का मतलब ये है कि अपनी अपनी कहानी को, अपनी अपनी बात को कहने के लिए, सुनाने के लिए पात्रों में एक प्रकार की उत्सुकता दिखाई देती है। वो आगे बढ़कर अपनी कथा को स्वयं कहने लगते हैं। इसी प्रकार से कई बार वो अन्य पात्रों से अनुमति लेते हैं। क्या हम ये बात कह सकते हैं? क्या आप इस बात को सुनना पसंद करेंगे? इस तरह से वो अनुमति लेकर अपनी कहानी स्वयं कहने के लिए आगे आते हैं। मुगलों में ने सल्तनत बख्श दी। इस कहानी में हीरो पात्र गोवर्धन शास्त्री द्वारा सुनाई राजा बलि की दानवीरता को मुगलों की दानवीरता के सामने श्रेष्ठ साबित करना चाहता है और इसलिए वे श्रोताओं की जिज्ञासाओं को जागृत करने के लिए, उसे उकसाने के लिए अपने आप मनगढ़ंत कहानी सुनाने लगता है। बीच बीच में श्रोताओं की, पाठकों की जिज्ञासा बनी रहे, इसलिए अच्छा तो फिर सुनाऊं, हाँ तो जनाब इत्यादि वाक्यांश कहकर वह कथा के ढीले होते हुए सूत्रों को पुनः तानने का प्रयास करता है और इस तरह से कथा घात प्रतिघात के माध्यम से आगे बढ़ने लगती है। ऐसा कहानीकार क्यों करता है? उसका स्पष्ट कारण ये है कि जब एक ही व्यक्ति लगातार बोलता रहता है, एक ही पात्र लगातार अपनी बात कहता रहता है, तो नीरसता उत्पन्न हो जाती है। इस नीरसता का परिहार करने के लिए, इस नीरसता से बचने के लिए इस प्रकार के वाक्यांशों का उपयोग किया जाता है, जिससे पाठक और कहानी के बीच एक तारतम्य हमें दिखाई देता है। भगवती चरण वर्मा की कहानी एक अनुभव में परमेश्वरी के पूछने पर पृथ्वीनाथ लोगों की अनुमति लेकर अपना अनुभव सुनाने लगते हैं। इसी तरह से इनकी कुछ कहानियों में मुख्य वक्ता पात्र विशेष से प्रश्न पूछता है और इस तरह से उस प्रश्न का उत्तर देते हुए अन्य पात्र कथा सूत्र को अपने हाथ में ले लेता है और कथा आगे बढ़ने लगती है।
इस संदर्भ में भगवती चरण वर्मा ने लिखा है, और एक अनुभव तो मैं शायद जिंदगी भर ना भूलूंगा। यदि आप लोग सुनना चाहें तो मैं उसे सुना भी सकता हूं। इस उदाहरण से स्पष्ट हो जाता है कि किस तरह से एक पात्र कहानी के सूत्र को अपने हाथों में ले लेता है। यदि दूसरा पात्र अपनी जिज्ञासा उत्पन्न करता है कि हाँ तुम बताओ कि तुमने अपने जीवन में क्या अनुभव किया है, तो वो उस बात को सुनाकर कथा के ढीले पड़ते हुए सूत्र को तन देता है। दो बाके कहानी में लेखक इक्के वाले से उसकी जीविका के बारे में पूछता है और इसके साथ-साथ वो ये भी जानना चाहता है कि रकाबगंज के पास जो इतनी सारी भीड़ इकट्ठी हो गई है उसका क्या कारण है। उसके द्वारा पूछा गए ये दो प्रश्नों के उत्तर में इक्के वाला वाचक की भूमिका ग्रहण कर लेता है और वो बताता है कि कैसे बाकों के मध्य विचित्र प्रकार की प्रतिद्वंदिता दिखाई देती है। इस तरह से अब तक जो इक्के वाला श्रोता की भूमिका में था वो वाचक की भूमिका में आ जाता है। वो कहता है, अरे हजूर, इन बाकों की लड़ाई कोई ऐसी वैसी थोड़े ही होगी, इसमें खून बहेगा और लड़ाई तब तक खत्म ना होगी जब तक एक बांका खत्म ना हो जाए। ये चारपाइयां उन बाकों की लाश उठाने आई हैं। दोनों बाके अपने बीबी बच्चों से रुखसत लेकर और करबला के लिए तैयार होकर आवेंगे। इस उदाहरण से हमें पता चलता है कि बांकों की लड़ाई कैसे होती है, किस तरह से उसका अंत होता है। जब तक कोई एक जना काल कवलित ना हो जाए, मृत्यु को ना प्राप्त हो जाए, तब तक ये लड़ाई चलती जाती है। इसी प्रकार से अगर हम देखें तो एक विचित्र चक्कर कहानी में पूरी मित्र मंडली के साथ बैठे देवेंद्र के नाम जो तार आया था वो सब में एक उत्सुकता जागृत कर देता है। सब जानना चाहते हैं कि उस तार में क्या लिखा है और इसलिए उन सभी की उत्सुकता को शांत करने के लिए, उसका दमन करने के लिए देवेंद्र अपनी कहानी सुनाता है।
और ये उसकी कहानी कोई एक या दो अनुच्छेदों में समाप्त नहीं हो जाती। ये कथा चार पृष्ठों की है। जिस समय मैंने बात आरंभ की थी, मेरे ध्यान में कमला ही थी। हम सब लोगों ने देवेंद्र से विदा ली। कई बार वर्मा जी की कहानियों पर आक्षेप लगता है कि इसके संवाद बहुत लंबे लंबे हो जाते हैं, किंतु यदि हम ध्यान से देखें तो ये संवाद कथा को विकसित करने के लिए सृजित किए गए हैं। रहस्य और रहस्योद्घाटन कहानी में क्लब में आने वाले व्यक्ति अपनी अपनी कहानियों को सुनाते हैं और इस तरह से कथा का सूत्र कभी डॉक्टर, कभी मरीज, कभी मिस्टर टंडन, इनके मध्य घूमता रहता है। कोई एक व्यक्ति कथा का सूत्र पकड़कर कथा को विकसित नहीं करता। मेज की दीवार कहानी में कोई वाचक नहीं है। कहानी बहुत छोटी है और राम नारायण के मोनोलॉग आत्मसंवाद के रूप में पूरी की पूरी कथा विकसित हो जाती है। इसी तरह से भगवती चरण वर्मा ने संयोगात्मक घटनाओं के माध्यम से भी अपनी कहानियों का विकास किया है। उनकी कहानी प्रायश्चित में बिल्ली ठीक उसी समय उठकर भागती है जब प्रायश्चित करने के लिए सभी व्यवस्थाएं कर दी गई थीं। इससे कहानी में न केवल हास्य की सृष्टि हुई है, बाहरी कर्मकांडों और अंधविश्वासों में कितनी निस्सारता है, कितना ढोंग है, कितना वो आज के संदर्भों में मायना नहीं रखते, ये अपने आप सिद्ध हो जाता है। इसी प्रकार से उनकी कहानी विक्टोरिया क्रॉस है। इस कहानी के अंतर्गत सुखराम फौजी ट्रेंच में से गोलीबारी शुरू करने पर डेंजर जोन से किसी तरह भागता बचता कर्नल साहब के खेमे में पहुंच जाता है। वो डरा हुआ है, किंतु उसकी, उसका ये डर उसके मुंह से गोली गोली शब्द निकालने लगता है।
ये शब्द बदहवासी में निकले हैं, किंतु संयोग के कारण उसके द्वारा गोली शब्द का कहना सूचना समझ लिया जाता है और उसे विक्टोरिया क्रॉस सम्मान पूर्वक प्रदान किया गया। इस तरह से हम देखते हैं कि किस तरह से संयोगात्मक घटनाएं कथा को विकसित कर रही हैं। राख और चिंगारी कहानी। इस कहानी की नायिका गीता जिस दिन अपने प्रेमी रमेश से विवाह करना चाहती है, उसी दिन गांव से उसके अभिभावक, भाभी, भतीजी बिना पूर्व सूचना दिए आ जाते हैं। उनका आना यद्यपि प्रसन्नता को बढ़ाता है, किंतु इस प्रसन्नता को बढ़ाने के साथ-साथ विवाह के समय जो प्रबंध किए गए थे वो सारे के सारे घटनाक्रम को पूरी तरह बदल देते हैं। कहानियों के विकास के साथ-साथ भगवती चरण वर्मा की कहानियों का अंत भी विविध रंगी है। कहीं पर अंत भावोत्पादक है, मर्मस्पर्शी है, तो कहीं लेखक ने किसी समस्या का उद्घाटन करने के उपरांत अपनी तरफ से एक समाधान उपस्थित किया है, एक निष्कर्ष उपस्थित किया है और उसके उपरांत उस कहानी को समाप्त किया गया है। तिजारत का नया तरीका। इस कहानी में भगवती चरण वर्मा ने जेल में बंद खुशवंत राय के छूटने के बाद क्या स्थितियां उत्पन्न हो सकती हैं, इसका अंकन बहुत सुंदर ढंग से किया है। छह आने का टिकट। इस कहानी में ऐसी स्थिति को उत्पन्न किया है जब परिवार के अंदर वो मेहमान आ जाता है जिसके आने की परिकल्पना मेजबान ने नहीं की थी। ना केवल वह आता है, उसके जाने की भी कोई तिथि पता नहीं है।
इसलिए इस अनिश्चितता की स्थिति में दुखी लेखक ने लिखा है, लेकिन इस घटना को करीब पंद्रह दिन हो गए हैं और मेरा घर अभी तक आबाद है, क्योंकि श्री राम खिलावन शरण नारायण प्रसाद सिंह के मामा ससुर के बहनोई अभी तक वापस नहीं लौटे हैं। कितनी विकट स्थिति है। आपके घर में कोई आ गया, आपको ये नहीं पता कि वो कब जाएगा और आपको उसका अतिथि बने रहना गवारा नहीं है, क्योंकि आप उसकी मेहमान नवाजी करते करते थक चुके हैं। और जब उस व्यक्ति विशेष से पूछा जाता है कि आप कब तक जाएंगे, तो उसे भी नहीं पता होता, क्योंकि दूर के दूर के दूर के जो व्यक्ति उसे लेने आने वाले थे वो कब वापस आएंगे ये स्वयं उसे नहीं पता था। वर्मा जी की एक कहानी एक अनुभव में लेखक होटल में देह व्यापार करने के लिए आई युवती को समझाने का प्रयास करता है कि वो जो कार्य कर रही है वो बहुत घृणित कार्य है और उसे इस तरह का काम नहीं करना चाहिए। युवती अपनी विवशता बताती है, उन्हें बताती है कि यदि वो ये काम नहीं करेगी तो वो अपना और अपने परिवार का भरण पोषण नहीं कर पाएगी। उसकी बात से द्रवित होकर लेखक उसे पूरे महीने जितना पैसा मिलता है वो उसे दे देता है। रुपए लेकर जाने पर युवती लेखक को आशीर्वाद देती है, उसे कहती है भगवान आपका भला करे। उसके कहने पर लेखक चिंतित हो उठता है। उसे लगता है वो किस भगवान की बात कर रही है, कौन सा भगवान लेखक का भला करेगा? वो भगवान जिसने इस युवती को इस घृणित कार्य करने के लिए बाध्य किया। और यह अंत लेखक द्वारा पूछे गए एक अनुत्तरित प्रश्न के कारण प्रभावी हो उठता है।
लेखक ने लिखा है, अरे किस भगवान से यह मेरा भला करने को कह रही गई है? उसी भगवान से जो उसे ये घृणित जीवन व्यतीत करने को बाध्य कर रहा है, उसी भगवान से जो उसे गिराता ही जा रहा है, उसी भगवान से जिसने इसको उठाना तो दूर रहा है, इसे पशु बना दिया है। क्या वह भगवान इसके कहने से मेरा भला कर सकता है? ये ऐसे प्रश्न हैं जो वर्मा जी ने उठाए तो हैं, पर इसका उत्तर ना वर्मा जी के पास है, ना आपके, ना मेरे। पात्रों के आत्मकथन से भी कुछ कहानियों का समापन किया गया है। पराजय अथवा मृत्यु कहानी में प्रतिपल मृत्यु के शिकंजे में कसी जा रही भुवनेश्वरी देवी उसी युवक को पुकारती है जिससे विवाह करने के लिए वह इच्छुक नहीं थी। पहले वो उस विवाह से मना कर देती है, क्योंकि वो ये मानती है कि विवाह करना एक युवती के लिए पति नामक व्यक्ति के सामने पराजय स्वीकार करना है, गुलामी करना है, और इसलिए वो विवाह करने की स्वीकृति नहीं देती। पर अपने जीवन का अंत देखते हुए वह उसी युवक को पुकारती है और उससे विवाह करना चाहती है। प्यारी कहानी में नायिका प्यारी पति नारायण के जेल जाने के बाद घोर अर्थाभाव का जीवन व्यतीत करती है और अपने पेट की अग्नि को शांत करने के लिए वो देह व्यापार करने के लिए विवश हो जाती है। किंतु समय हमेशा एक सा नहीं रहता। बूढ़ी और अंधी होने पर विवश होकर उसे चौराहे पर भीख मांगनी पड़ती है। इसी प्रकार से बेकारी का अभिशाप, बॉय एक पेग और, कुंवर साहब मर गए इत्यादि कहानियों का अंत भी अधूरे वाक्यों के साथ वर्मा जी ने किया है। ये अधूरे वाक्य जानबूझकर प्रयुक्त किए गए हैं।
ये वाक्य उन कहानियों के पात्रों की द्वंद्वग्रस्त मानसिकता को अभिव्यक्त करते हैं। किस प्रकार से ये पात्र मानसिक रूप से परेशान हैं, इसे बताने के लिए इन वाक्यों का प्रयोग अधूरा किया गया है। कहानियों का अंत कई बार सांकेतिक है, जैसे खिलावन का नर्क, कायरता कहानियां। इस प्रकार के अंत सांकेतिक रूप में इसलिए किए गए हैं जिससे पाठक वास्तविकता का अनुभव कर सके, उसे समझ में आए कि इस कहानी को उन्होंने कैसे अंत किया है। लेखक कहानी के सभी बिखरे हुए सूत्रों को जोड़ने का प्रयास करता है। उनकी अधिकांश कहानियां दुखांत हैं, जो पात्रों की लाचारी को, उनकी निस्सहायता को, उनकी छटपटाहट को इस प्रकार से व्यक्त करती हैं कि उसके साथ साथ, पात्रों के साथ साथ पाठक भी उसमें बहने लगता है। कहानियां जहां अपना विश्राम लेती हैं, उनका अंत होता है, ये कभी-कभी व्यंग रूप ले लेता है और ये व्यंग इतना तीखा और तिलमिलाने वाला होता है कि पाठक कुछ देर ठहर कर सोचने के लिए विवश हो जाता है। कहीं-कहीं उन्होंने अपनी कहानियों में दृष्टांत भी दिए हैं, प्रेरित भी किया है। उनकी केवल एक कहानी वरना हम भी आदमी थे काम के का अंत मियाँ राहत के शेर के साथ हुआ है। इश्क ने हमको निकम्मा कर दिया, वरना हम भी आदमी थे काम के। इस तरह से मित्रों हमने देखा कि भगवती चरण वर्मा की कहानियों का विकास और उनका अंत विविध रंग छटाओं को हमारे सामने उपस्थित करता है। धन्यवाद।